हाँ जी, गुड इवनिंग। तो AFM अपडेट करके एक फोल्डर मैंने डाल रखा है, उसमें स्पेशली क्या-क्या कवर रहेगा सर? उसमें एक तो कवर रहेगा हमारा, अ, मई 2023 का Question Paper, हालाँकि वो ऑलरेडी आपकी बुक में वॉल्यूम नंबर 1 के पीछे मिलेगा, उसको मैंने नहीं करवाया था क्योंकि फ्लो बना हुआ था, मैंने कहा बाद में कर लेंगे, तो चलो अभी कर लेते हैं। और सर उसमें सारे क्वेश्चंस नए थे क्या? नए ज़्यादा क्वेश्चन नहीं थे, दो तीन ही क्वेश्चन है, वो दो तीन ही क्वेश्चन मैं आपको साथ डिस्कशन करूँगा, बाकी क्वेश्चन हमारे किए हुए हैं। वो भी ऐसा नहीं है कि आप कॉन्सेप्चुअल अगर आपने पढ़ा हुआ तो वो क्वेश्चंस भी आप बना सकते हो, ठीक है। बाकी है एक दो क्वेश्चन है। तो अभी जो डिस्कशन होगा वो कौन से पेपर का होगा? मई 2000। और सर कैसे डिस्कशन होगा, आपके विचार रहेंगे क्या इसमें, मेरे विचार नहीं रहेंगे। इसमें आईसीएआई का जो सजेस्टेड आया है उसके हिसाब से मैं डिस्कशन करूँ। मई 2023 के बाद डिस्कशन होगा अगला वीडियो नवंबर 2023 का Question Paper. उसके बाद रहेगा हमारा आरटीपी जो मई 2024 के लिए आया है, और दोनों एमटीपी रहेगा। अगर कुछ नए क्वेश्चन है, नए क्वेश्चन है नहीं, एक दो ही क्वेश्चन है, तो वो आराम से हो जाएगा। तो अभी जो बात करते हैं वन बाई वन, क्योंकि ज़्यादा टाइम आपके पास है नहीं, मैं ज़्यादा टाइम लूँगा भी नहीं। आप सजेस्टेड, अ, का सॉफ्ट कॉपी मैं आपको, अ, ड्राइव में अपलोड कर देता हूँ, वो आप देख लीजिए। तो मई 2023 का Question Paper, और उसका Question Paper में क्वेश्चन नंबर 1 ए आपको दिखाई दे रहा होगा। आप कहीं से भी ओपन कर सकते हो, आप बुक भी खोल सकते हो, वॉल्यूम नंबर 1 वहाँ से भी। क्वेश्चन नंबर 1 ए बेसिकली जो क्वेश्चन आया था वो बाईबैक डिसीजन से आया था। हालाँकि बाईबैक वाला कॉन्सेप्ट हमने किया हुआ है, पर फिर भी ये क्वेश्चन कुछ अलग है और इसका जो सजेस्टेड है उससे मेरा ओपिनियन अलग है, वो भी डिस्कशन कर दूँगा और बता दूँगा कि यार आईसीएआई को ऐसे करना चाहिए था पर उन्होंने ऐसे नहीं किया। वो उनका अपना एक बार पढ़ लेगी क्वेश्चन तब समझ में आए। लिखा H C L, sorry H G L having an excellent growth over a number of years. ठीक है भाई। The board of directors is considering proposal to reward its shareholder by buying back 20% share at a premium. क्या कहना चाहता है? कहना ये चाहता है कि एक कंपनी है एच जी एल है और ग्रोइंग कंपनी ग्रोथ किया है, काफी एक्सीलेंट ग्रोथ है।
सर ऐसा क्यों? ऐसा मैं बताऊँगा। और एक्सीलेंट ग्रोथ है तो क्या करना चाहते वो अपने शेयर होल्डर के शेयर्स बाईबैक करना चाहते। कितने परसेंट शेयर्स बाईबैक कर लेंगे? बोले ट्वेंटी परसेंट। तो उसमें शेयर होल्डर को क्या फायदा भाई? शेयर होल्डर कुछ देना चाहते तो बोले हम ना प्रीमियम पर बाईबैक करेंगे। प्रीमियम पर बाईबैक करेंगे का मतलब क्या है, बस इतना बताओ सर। प्रीमियम पर बाईबैक करेंगे इसका मतलब ये है कि जो भी प्राइस होगी अभी मार्केट में उससे ज्यादा पेमेंट करेंगे हम शेयर होल्डर को। मतलब तो यही होता, आज तक हमने यही पढ़ा। हाँ सर यही पढ़ा। अभी समझो, अब समझो समझो, मजा आएगा। आगे लिखा है the premium is to be paid. तो प्रीमियम की बात क्या है कि जो प्रीमियम पे किया जाएगा वो प्रीमियम का पैसा किसके थ्रू अरेंज होगा? बोले लोन के थ्रू अरेंज होगा। ठीक है भाई, लोन के थ्रू अरेंज होगा, ये भी बात समझ में आई। और लोन पे जो इंटरेस्ट पे होगा, इंटरेस्ट तो पे करना पड़ेगा, लोन पर जो इंटरेस्ट पे होगा वो हमारे इंटरनल एक्रूअल से पे होगा। मतलब, मतलब भाई जो कमाओगे उसमें से आप लोन का इंटरेस्ट पे करोगे, जो कमाओगे उसमें से लोन पर इंटरेस्ट पे करोगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है। और लोन किस लिए चाहिए सर? बायबैक के लिए। बायबैक के लिए लोन नहीं चाहिए, प्रीमियम के लिए लोन चाहिए। एक्चुअल में यही लैंग्वेज है। हाँ sir. The company has market cap, market cap दे दिया है पंद्रह हजार करोड़। ये लिखते हुए चले क्या? हाँ सर, ओके सर। तो मार्केट कैप अभी दिया है फिफ्टीन थाउजेंड, इसमें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। एंड ईपीएस दिया है छह सौ, प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है पच्चीस, तो एमपीएस निकल सकता है। ईपीएस है छह सौ और प्राइस अर्निंग रेशियो है ट्वेंटी फाइव, तो छह सौ इंटू पच्चीस कितना होता है सर? पंद्रह हजार रुपये। अब यह मार्केट कैप है फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ और एमपीएस है पंद्रह हजार रुपये, तो नंबर ऑफ शेयर्स निकल सकते हैं। यस सर, बिल्कुल आसानी से। नंबर ऑफ शेयर तीन थाउजेंड यार डिवाइडेड बाय पंद्रह हजार रुपये, तो सर एक करोड़ रुपए हमारा क्या है? नंबर ऑफ शेयर्स बायबैक से पहले। बायबैक कितना कर रहे हैं सर? ट्वेंटी परसेंट। बायबैक कर रहे हैं हम लोग पॉइंट टू जीरो करोड़ शेयर्स। बात समझ में आ गया ना? पॉइंट टू जीरो करोड़ शेयर्स कैसे आ रहा है? यस, एक करोड़ का ट्वेंटी परसेंट बायबैक।
तो बोर्ड को अनुमान है कि बाईबैक के बाद जो मार्केट प्राइस है वो कितना रहेगा, दस हजार रुपये। बाईबैक के बाद का प्राइस दस हजार रुपये बोला है। और बोला द प्राइस अर्निंग रेशियो जो है बाईबैक के बाद रिमेन द सेम, मतलब बाईबैक के बाद प्राइस अर्निंग रेशियो 25 ही रहेगा, वो बताने की कोशिश कर रहा। आपको पोस्ट बाईबैक प्राइस दे दिया है और सर लोन का इंटरेस्ट दिया आठ परसेंट, टैक्स का रेट है सत्तर परसेंट। आपसे मांगा क्या, एक तो इंटरेस्ट का अमाउंट मांगा है, ठीक है, दूसरा लोन अमाउंट मांगा और तीसरा बाईबैक प्राइस। इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब ध्यान से देखना मैं क्या कर रहा हूँ। क्या मुझे अभी का अर्निंग्स पता हो सकता है? सर नंबर ऑफ शेयर है एक करोड़ और अभी एक शेयर पर ईपीएस कितना है, 600। तो अभी अर्निंग है सर 600 करोड़, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, इस टाइप का क्वेश्चन किया हुआ है, ठीक है। अब सुनो sir, let assume interest amount be X. अब ध्यान से देखना मैं इक्वेशन क्या बना रहा हूं। सर बाईबैक के बाद टोटल अर्निंग तो 600 करोड़ ही रहेगी, हाँ बोलो हाँ। सर इसमें से इंटरेस्ट पेड होगा कितना, इंटरेस्ट पेड होगा एक्स, सर एक्स होगा, लेकिन उस पर टैक्स सेविंग्स भी तो होगा। तो सर टैक्स का रेट कितना है, थर्टी परसेंट। तो मैं क्या कर रहा हूं, इसको क्या मैं पॉइंट सेवन जीरो एक्स लिख सकता हूं, लिख सकता हूं। एक्स का सत्तर परसेंट आफ्टर टैक्स लिया है, चाहो तो आप इसको पहले बिफोर टैक्स कर दो, फिर इंटरेस्ट का एक्स लेकर काम कर सकते हो। बात समझ, कैसे भी घुमा लो सर, हम CA Final में हमको पता है छह सौ करोड़ टोटल अर्निंग है, उसमें से इंटरेस्ट पेड हो जाएगा और इंटरेस्ट पेड होगा और आफ्टर टैक्स मैंने यहाँ कर दिया तो मेरी अर्निंग कम हो जाएगी। डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे, नंबर ऑफ शेयर्स, और नंबर ऑफ शेयर्स बाईबैक के बाद कितने हो गए भाई, बोलो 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 बोलो। सर एक करोड़ नहीं रह जाएंगे, कितना, पॉइंट एट सी आर, ठीक है सर। तो ये क्या आ गया, ये आ गया पोस्ट बाईबैक ईपीएस, मानते हो ना, yes sir, post buyback EPS. और प्राइस अर्निंग रेशियो तो कितना रहेगा, ट्वेंटी फाइव। तो सर अगर पोस्ट बाईबैक ईपीएस को post buyback price earning ratio से मल्टीप्लाई करूं तो क्या बाईबैक के बाद का प्राइस जाएगा दस हजार रुपए, यस। तो क्या एक्स का वैल्यू निकाल सकते हो आराम से। तो सर ये पच्चीस डिवाइड हो जाएगा, दस हजार डिवाइडेड बाय पच्चीस इंटू पॉइंट एट, तीन सौ बीस माइनस छः सौ, दो सौ अस्सी डिवाइडेड बाय पॉइंट सेवन। तो सर एक्स का वैल्यू आ गया 400 करोड़। इसमें कोई दिक्कत है क्या? इसमें कोई दिक्कत नहीं, ये बिल्कुल सिंपल था। 400 करोड़ में कोई दिक्कत की बात होनी ही नहीं चाहिए। 400 करोड़ क्या निकला सर? इंटरेस्ट का अमाउंट निकला, इंटरेस्ट तो लोन अमाउंट निकल सकता है। यस सर, 400 करोड़ जो कि है 16%, 16%। तो सर 400 डिवाइडेड बाय 16%, तो सर ये आ गया 2500 करोड़। ये क्या आ गया? लोन अमाउंट। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? नहीं सर, यहाँ तक कोई दिक्कत। अब बस मैं आपसे एक बात बोल रहा हूँ, बस वो इम्पोर्टेंट है। ये जो 2500 करोड़ रुपया उधार लिया गया है, ये बायबैक के लिए लिया गया है लोन, इसे प्रीमियम के लिए लिया गया? This is most important sir. The premium is to be paid by raising a loan from the bank, premium is to be paid. तो मुझे ऐसा लग रहा कि यार ये प्रीमियम के लिए लिया गया, लैंग्वेज के हिसाब से वही तो ठीक है, मैं एक, एक शेयर पर तो निकालूं। तो सर 2500 करोड़ जो देना है वो किसको देना है? सर वो देना है कितने शेयर होल्डर को? 0.2 करोड़ शेयर होल्डर को। तो एक शेयर पे कितना पेमेंट हो रहा है वो तो निकल जाएगा, 2500 डिवाइडेड बाय 0.2, तो सर एक शेयर पर पेमेंट हो रहा है 12,500। यहाँ तक कोई दिक्कत तो ना, ध्यान से मेरी बात, गलती क्या हो रही। पहला इंटरेस्ट अमाउंट बोला था तो इंटरेस्ट अमाउंट निकल गया, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। दूसरा लोन अमाउंट बोला था तो सर वो लोन अमाउंट भी निकल गया, इसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब बोल रहा है buyback premium पर शेयर, प्रीमियम, प्रीमियम में सुनना। अब, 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 अब सुनोगे मेरी बात, आप हो शेयर होल्डर, यस। अगर मैं आपको 12,500 दे रहा हूं, मान लो, मान लो कि यार पूरा पैसा दे रहा हूं, प्रीमियम का नहीं, मैं कहता हूं यही 12,500। अगर मैं आपको बोल रहा हूं कि ये लीजिए 12,500 और आपका शेयर कितने का आज? सर आज जो शेयर की कीमत है वो है 15,000, 15,000 रुपए का शेयर है और मैं आपको कितना दे रहा हूं? 12,500। मैं कहता हूं चलो बाई बैक करते हैं और हम आपको 12,500 दो देंगे, क्या आप तैयार हो जाओगे? सवाल ही नहीं होता, बच्चे यहीं फंस गए। अगर मैं आपको 12,500 रुपए दे रहा हूं और शेयर कितने का है? 15,000 का, तो काहे का यार, मार्केट में 15,000 रुपए कीमत है और आप 12,500 दे रहे हैं। तो अगर कोई बच्चे का ये कहना है कि सर ये प्रीमियम थोड़ी नहीं है तो आप डिस्काउंट दे रहे हैं, डिस्काउंट हो ही नहीं सकता बाईबैक में। अजीब सी बात लग रही है कि 15,000 रुपए शेयर की कीमत है और मैं आपको 12,500 रुपए दे रहा हूं और आपका शेयर बायबैक कर रहा हूं। पहले तो ये प्रीमियम है नहीं है, दूसरा आप तैयार ही नहीं हो।
तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो है ना, ये बारह हजार पाँच सौ, ये प्रीमियम का अमाउंट है और लैंग्वेज भी वही बोल रही है कि ये प्रीमियम का अमाउंट है। It means मैं आपको जो दे रहा हूं ना टोटल, मैं पंद्रह हजार तो शेयर का प्राइस और बारह हजार पांच सौ प्रीमियम का दे रहा हूं। मुझे ऐसा लग रहा था क्वेश्चन सजेस्टेड आने से पहले। तो अगर मेरे हिसाब से आंसर देखूं बाईबैक प्रीमियम, तो आंसर आना चाहिए बारह हजार पांच सौ, हंड्रेड परसेंट। आईसीएआई ने यहां हद कर दिया, उन्होंने कहा सुनो बाईबैक के बाद का प्राइस कितना है दस हजार, और हम आपको कितना दे रहे हैं बारह हजार पांच सौ टोटल। तो बोले उस हिसाब से प्रीमियम हो गया बारह हजार पांच सौ दे रहा है, जबकि बाईबैक के बाद का प्राइस है दस हजार, तो हम आपको तो पच्चीस सौ रुपए एक्स्ट्रा दे रहे हैं भाई। कुछ भी बाईबैक के बाद का प्राइस क्या होता है उससे एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को क्या लेना देना, उनको तो अभी अभी आप कितना दे रहे हो वो लेना देना। तो यहां मुझसे मैंने जो सॉल्व किया लॉजिकली सजेस्टेड आने से पहले मैंने कहा था कि यार ये है बाईबैक प्रीमियम, जबकि आईसीएआई ने इसका कंपैरिजन दस हजार से किया और कहा पच्चीस सौ रुपए है बाईबैक प्रीमियम। आपके तेरह मिनट खराब कर दिया, बस यही एक दिक्कत थी, बाकी क्वेश्चन में। तो ये आईसीएआई का सजेस्टेड लगभग उन्होंने वही किया है। It means चार सौ करोड़ जो इंटरेस्ट का अमाउंट है वो चार सौ करोड़ निकाला है, अल्टरनेटिव करके भी निकाला, जैसे निकाल लो। दूसरा उन्होंने ना पच्चीस सौ करोड़ लोन अमाउंट निकाला, पॉइंट नंबर टू में भी कोई दिक्कत नहीं, लोन अमाउंट पच्चीस सौ करोड़ है। पॉइंट नंबर थ्री में दिक्कत है और थ्री में उन्होंने पच्चीस सौ रुपये बाईबैक प्रीमियम बोला है, जिससे मैं खुश नहीं हुआ। अल्टरनेटिव में भी वैसे निकाला है, जबकि मेरे हिसाब से बाईबैक प्रीमियम होना चाहिए बारह हजार पाँच सौ। सर हमें कैसे करना है, अगर ये क्वेश्चन वापस आ, आता है तो वैसे तो आएगा नहीं, पर आ गया तो दोनों करके आ जाना, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि पक्का इसको सुधारेगा। हालांकि अभी जो सजेस्टेड है उसके हिसाब से यही आंसर है, ठीक है। आते हैं question number one B. One B, one B में ऐसा कुछ था नहीं, वन बी ऑलरेडी किया हुआ है, इसको नहीं भी करोगे तो चलेगा। हालांकि यहाँ जुलाई लिख दिया था, हालांकि बच्चे जुलाई से भी मैनेज कर लिए थे, पर वैसे यहाँ अगस्त लिखा होना तो चाहिए था, तो क्लियरिटी आ जाए बस। It means one month तो वैसे भी हमारे काम का नहीं था, हमारे काम का जुलाई था। इस पे हमको पोजीशन लेना था, लॉन्ग या शॉर्ट आप डिसाइड कर लेते। इस टाइप का क्वेश्चन खूब किया हुआ है, तो इस क्वेश्चन को नहीं भी करोगे तो चलेगा।
तो पहला वाला क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन था, दूसरा वाला क्वेश्चन नहीं भी करोगे तो चलेगा। मैं प्लीज जो क्वेश्चन को बोल रहा हूँ वो क्वेश्चन आप करोगे करोगे, बाकी थियरी था, थियरी पे क्वेश्चन नंबर टू ए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो एक अच्छा क्वेश्चन कौन सा है, क्वेश्चन नंबर वन ए देख लेना, क्वेश्चन नंबर टू ए करवा रहा हूँ मैं। तो क्वेश्चन नंबर जो टू ए आया था ना सर, वो कौन से टॉपिक से आया था, वो आया था वार, वैल्यू एट रिस्क। हालाँकि इस टाइप का एक क्वेश्चन हमने किया हुआ है इसमें स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं दिया था, इसमें स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना था। क्वेश्चन एक बार पक पर इसको करना पड़ेगा भाई, करना पड़ेगा। पढ़ते एक बार, देखा मिस्टर बुल सर वार क्या होता था, वार ये होता था कि हम यार क्या करते थे, हम लोग ये निकालते थे कि अगर हम मार्केट में पै-, पैसा लगाते हैं, पोजीशन लेते हैं, तो हमें कितना मैक्सिमम लॉस हो सकता है, कितना लॉस हम मैक्सिमम बियर कर सकते हैं, भाई इतना लॉस हो सकता हम एक्सेप्ट करने को तैयार, वो लॉस निकालते थे। अच्छा सर, उस हिसाब से हम पैसा लगाते थे। मैं समझा रहा हूँ, बात समझ। इट मीन सीधी सीधी बात है, वार निकालने का फॉर्मूला था कितना पैसा लगाना इंटू डेविएशन टू जेड, याद है ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट तो यहाँ समझा नहीं सकता, वो तो आपको लेक्चर से समझना पड़ेगा। ओके सर, है क्या चक्कर सर ये बताओ। बोले mister Bull is a rational risk taker, he takes his position in a single stock. वो सिंगल स्टॉक में पोजीशन लेने को तैयार है, वो पैसा लगाने को तैयार है, और पैसा कितने दिनों के लिए, चार दिनों के लिए ल-, लगाने को तैयार है। तो एक्चुअली ये पूछना चाहता है भैया चार दिनों में मैक्सिमम कितना लॉस हो सकता है। अगर वो बता दे कि यार मैक्सिमम हमें डेविएशन वगैरह देखना पड़ेगा, मैक्सिमम कितना लॉस हो सकता है चार दिनों में, या लॉस बता देगा कि भाई आपके पास इतना लॉस बियर करने को आप तैयार हो तो आप बताओ कितना पैसा लगा सकते हो, यही वार था। तो he does not take a position on Friday, बोले फ्राइडे को हम पोजीशन नहीं लेते to avoid weekend effect and takes position only for four days. ठीक है, मंडे से स्टार्ट करेंगे थर्सडे तक, सिर्फ चार दिनों के लिए वो पैसा लगाने को तैयार है, पोजीशन ले, लेने को तैयार है। He transfer the amount on Monday morning and withdraw the balance on Friday morning. ठीक है, he desire to make a maximum investment, वो पूछ रहा है कि हम मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट कितना करें। इट मीन्स वो पूछ क्या रहा है सर, पूछ रहा है आपसे वो इस टाइप का क्वेश्चन किया हुआ है, ये पूछ रहा है कि मैक्सिमम हम इन्वेस्टमेंट कितना करें।
Where VaR should not exceed the balance lying in his bank account. कि लॉस जो है ना उसके बैंक अकाउंट में जितना रखना उससे ज्यादा लॉस नहीं होना चाहिए। देखते हैं। The position by his manager as per standing instruction is taken on the free balance lying in the bank account. ठीक है, फ्री बैलेंस उसके पास जितना भी है उतना लॉस वो लेने को तैयार है। जो मंडे मॉर्निंग को अवेलेबल है उतना वो लॉस लेने को, लॉस बियर करने को तैयार। उनके पास भाई पैसा कितना है ये बताओ, उतना लॉस लेने को तैयार है। ठीक है, मंडे मॉर्निंग को before opening of the capital market उनके पास 11 करोड़ रुपए था बैंक अकाउंट में। कितना था जरा देखिए, 11 करोड़, जीरो जीरो लगा के कर रहा हूँ, 1100 लाख उनके बैंक अकाउंट में था। इसके अलावा फिक्स डिपॉजिट भी मैच्योर हो गया था मंडे मॉर्निंग को, तो क्या वो भी बैंक अकाउंट में चला गया था? और मैच्योरिटी अमाउंट था 6342560 was credited to his account by bank in the morning of the Monday. तो चलो उनके पास और पैसा ये भी आ गया 6342560, ये पैसा और आ गया। कब आया ये भी? मंडे मॉर्निंग को। हालाँकि जो इन्फॉर्मेशन है वो इवनिंग में मिली, ये बेकार का पॉइंट है, हालाँकि इसका यूज किया जा सकता था, इंस्टीट्यूट ने नहीं किया, तो इसको आप एक बार इग्नोर कर दीजिए। It means अभी बैंक में कितना पैसा पड़ा है, 11 करोड़ ये, और ये कुछ एफडी भी मैच्योर हो गया तो ये पैसा भी रखा हुआ है। हम इतना लॉस लेने, बियर करने को तैयार है, मैक्सिमम पॉसिबल इतना लॉस, कुछ मिनिमम बैलेंस छोड़ना है कि 1000, तो बोले इसमें से 1000 तो रहने देना भाई, बाकी पूरा डुबा दो, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है। तो कितने पैसों को यूज, यूज नहीं कर सकते, कितना लॉस बियर करने को तैयार है। बोले सर ग्यारह, ग्यारह सौ lakh plus six three four two five six two minus thousand, तो हम ग्यारह सौ लाख फोर वन फाइव सिक्स, हम इतना लॉस बियर करने को तैयार है। तो क्या पैसा भी इतना लगाना है? नहीं, हमें लॉस मालूम है, हमें वार मालूम है, मैक्सिमम पॉसिबल इतना लॉस हो सकता है, तो हम पैसा इससे ज्यादा ही लगाएँगे ना भाई। हम ग्यारह सौ तिरसठ lakh four one five six zero लगाने को तैयार है। हमें एक्स निकालना, अब दो चीजें चाहिए हमें, स्टैंडर्ड डेविएशन और जेड। अब देखो जेड स्कोर तो दे दिया है 2.33, यूज कर लेना 99% पे, तो इंटू 2.3 काम आ गया। अब बात है स्टैंडर्ड डेविएशन की। स्टैंडर्ड डेविएशन देखो, अब स्टैंडर्ड डेविएशन दे देते तो बात खत्म है। एक क्वेश्चन है ऐसे का जिसमें स्टैंडर्ड डेविएशन दिया था, इसमें स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं दिया, बोले आप एक्स में भी लगा सकते हो, वाई में, और एक्स का रिटर्न दे रखा है और प्रोबेबिलिटी दे रखा है, तो क्या स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल सकते हैं? यस, और स्टैंडर्ड डेविएशन हमने निकाला, इन्होंने निकाला है सिक्योरिटी एक्स का, और स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया 1.14%।
1.14% जो आया ना इस बेसिस पे है, मतलब ये जो 1.14% स्टैंडर्ड डेविएशन है ना वो पर डे का निकला है। सर पर डे का कैसे बोल सकते हो भाई, ये एक एक दिन का रिटर्न है ना, तो डेविएशन भी ये कितने डिवाइड तो किया होगा, तो ये कितने दिन का डेविएशन निकला सर, ये हमारा, अ, वन डे का निकला होगा, क्योंकि ये जो इन्फॉर्मेशन है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, यहाँ कंफ्यूजन क्रिएट होता है बच्चों को। कुछ बच्चों को ऐसा कहना है कि सर ये 4 दिन का स्टैंडर्ड डेविएशन है, 4 दिन का रिटर्न दे रखा है कि च-, आने वाले 4 दिन में 6% भी रिटर्न हो सकता है, 7% भी हो सकता है, 8% भी हो सकता है, 9% भी हो सकता है, 10% भी हो सकता है। या फिर कुछ लोगों का कहना है कि सर ये डेली का है कि यार एक दिन में 6% का भी रिटर्न हो सकता है, 7% का भी हो सकता है, 8% का भी हो सकता है, 9, एक दिन का दे रखा है, पर डे रिटर्न दे रखा है कि पूरे 4 दिन का दे रखा है कि पूरे वीक का दे रखा है, ये समझ में नहीं आ रहा इस क्वेश्चन में। हालाँकि the other information stock X and which are under for this week is as under, तो एक मिनट के लिए लग रहा है कि पूरे वीक का है, पर पूरे वीक का है तो फिर तो हमको 7 दिन का, तो यहाँ क्लियरिटी नहीं। आईसीएआई ने यहाँ ये जो रिटर्न दे रखा है ये वन डे बेसिस पे, तो ये जो डेविएशन निकला है ना, यस, ये डेविएशन निकला है, ये निकला है वन डे का deviation, standard deviation. Okay sir, बस यहाँ भी क्लियरिटी नहीं है। तो हमको जो ये जो मैक्सिमम लॉस है ये कितने दिनों तक, हम मैक्सिमम 4 दिन तक इतना लॉस भी, ये 4 दिन का लॉस है, ये एक दिन का नहीं है, तो यहाँ डेविएशन भी मुझे कितने दिनों का लेना पड़ेगा, 4 दिनों का। तो 4 दिन का डेविएशन कैसे निकालते हैं याद है? यस सर, 1 पॉइंट कितना आया था सर, 1.14 है एक दिन का स्टैंडर्ड डेविएशन, तो 4 दिन का ऐसे कुछ करते थे, याद होना चाहिए। ओके सर, तो 4 square root into one point one four, तो सर 2.28% ये 4 डेज, तो निकाल लो आप। मतलब सर इस क्वेश्चन में जो हमने किया है वार में क्वेश्चन, उसमें बस ये स्टैंडर्ड डेविएशन ही स्पेशल है, बाकी कॉन्सेप्ट में आपको अच्छे से करवाया। तो बताओ कितना पैसा लगा सकते हो 4 दिनों के लिए, तो 1163 41560 divided by 2.28% divided by 2.33, तो सर टोटल हम एक कितना पैसे लगा सकते हैं, 1900, तो बहुत सारे जीरो है भाई, आप मैनेज कर लेना कितने जीरो है, आप खुद देख कितना पैसा लगा सकते।
पूछा क्या था? मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट, और मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट उन्होंने निकाला, पहले डेविएशन निकाला, फिर बोला कितना पैसा लगा सकते हो, आंसर वही आया। एक्स का मैंने बता दिया, वाई का। इसमें क्या थोड़ा सा खराब क्या लग रहा है सर? खराब दो चीज़ें हैं। पहला, आ, ये जो फिक्स डिपॉजिट की बात किया है उन्होंने कि फिक्स डिपॉजिट का पैसा आ जाएगा मंडे मॉर्निंग लिखा हुआ है, बहुत अच्छी बात है, पर मंडे मॉर्निंग की अपेक्षा मंडे मॉर्निंग, लेकिन यहाँ जो लिखा कि यार इन्फॉर्मेशन हमको मंडे इवनिंग में मिली है उसका कोई यूज नहीं किया। और उससे भी गंदा मुझे ये लगा, ये बताया नहीं कि स्टैंडर्ड डेविएशन वन डे का है कि वन वीक का है कि चार दिनों का है, और आईसीएआई ने इसको वन डे का रिटर्न ले लिया है। ठीक है, प्लीज इस क्वेश्चन को कर लेना, भले ही क्लियरिटी नहीं थी। और सर ये वार का अगर हमको कॉन्सेप्ट नहीं आता तो ये तो आएगा ही नहीं, आपको पहले वार पढ़ना पड़ेगा तभी ये कॉन्सेप्ट समझ में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। और सर जिसको कॉन्सेप्ट समझना, जाओ वार का लेक्चर देखो, वहाँ मैंने समझाया। ठीक है, okay sir. Question number two B, okay question number two B भी आपको देखना पड़ेगा सर, क्योंकि सोचा कुछ और था इस क्वेश्चन में, हुआ कुछ और। सर एक बार हो जाए डिस्कशन। यस सर, ये क्वेश्चन कहाँ से पूछा था? ये क्वेश्चन पूछा था सिक्योरिटी वैल्यूएशन, सिक्योरिटी वैल्यूएशन पढ़ते हैं एक बार। Sir, an investor is considering purchasing equity shares of Alpha Limited whose current market price 172.45, current market price दिया हुआ। The company is proposing, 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 proposing a dividend, मतलब सर D1 हुआ ही, इसमें कोई शक की बात, of rupees 6 for the year ended 31st March 2024. Alpha Limited is expected to grow 20% per annum for the next 4 years. ये एक और दिक्कत खड़ा कर दी। अगर मैं कहूँ सर ये है आज, तो सर छः रुपये तो यहाँ का हुआ, एक दो तीन चार। अब सर नेक्स्ट फोर ईयर मतलब इसके बाद के चार साल की यहीं से चार ट्वेंटी परसेंट का ग्रोथ है, तो ये ट्वेंटी परसेंट है, ये ट्वेंटी परसेंट है, ये ट्वेंटी परसेंट, चार साल यहीं खत्म हो जाना चाहिए। अगर देखा जाए तो ट्वेंटी परसेंट यही होता है। मल्टीपल ग्रोथ मॉडल सर पता है हमको।
आगे और बढ़ते हैं। Thereafter the growth over the next 3 years will decline linearly by 100 basis points per annum. ठीक है, कितने परसेंट से, एक एक 100 बेसिस पॉइंट्स मतलब वन वन परसेंट से कम करना। It will establish as a certain rate, बोले एस्टेब्लिश हो जाएगा सर्टन ग्रोथ रेट, किस ग्रोथ रेट पे स्टेबल, स्टेबल होगा वो नहीं बताया, और कितने साल तक, बोले 3 साल तक। तो ठीक है, इसके बाद हमने क्या किया सर, यहाँ कितना हो जाएगा 19, यहाँ कितना हो जाएगा 18, और ये 3 साल खत्म हो, यहाँ कितना हो जाएगा 17। ग्रोथ रेट की बात कर रहा हूँ, ग्रोथ रेट, ग्रोथ रेट यहाँ से यहाँ तक कितना साल हो गया 4, और यहाँ कितना हो गया 3, ऐसा टोटल मिलाकर कितना साल हो गया 7 साल। यही है, 20% से डिस्काउंटिंग करना है, डिविडेंड जो है दो, दो डेसिमल प्लेसेस तक लेना है। सबसे पॉइंट नंबर 1 क्या मांग रहा है, 1 ही इंपॉर्टेंट है, to calculate the stable growth rate of Alpha Limited after the end of 7 year. दूसरा, 7 साल बाद स्टेबल ग्रोथ रेट क्या हो जाएगा। इसमें भी 2-3 कंफ्यूजन थे। पहला कंफ्यूजन बहुत सारे बच्चों को लगा था अच्छा 6 रुपए यहाँ का है, पर शब्द लिखा है प्रपोजिंग, तो मुझे ऐसा लग रहा कि 6 रुपए यहाँ का है। दूसरा जो प्रॉब्लम आ रहा था कि सर 20-20% का ग्रोथ रेट है आने वाले 4 साल तक, अगर देखोगे अच्छे से पढ़ा क्या लिखा, 20% per annum for the next 4 years. Next 4 year का उनका कहना कि सर जब आप यहाँ 6 रुपए ले रहे हो, 1 2 3 4, उसके बाद 4 साल तक ग्रोथ रेट पर, यहाँ भी क्लियरिटी नहीं है। खैर वो सब छोड़ दिया जाए तो मैंने कहा चलो उस, उन सबको इग्नोर किया जाए। सजेस्टेड आने से पहले तो मुझे ऐसा लगा था यार 7 साल बाद ग्रोथ रेट क्या होगा, स्टेबल ग्रोथ रेट। मुझे ऐसा लगा यार बड़ा आसान क्वेश्चन है यार, सीधा 17% है, 17% लिख देंगे, 17%। या फिर कुछ बच्चों का कहना है कि सर 16%। इंस्टीट्यूट ने खेल खेला और जबरदस्त खेल खेला, सुनना ध्यान से। उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा भाई करंट मार्केट प्राइस कैसे, बिल्कुल ध्यान से समझना, बोले करंट मार्केट प्राइस कैसे निकालते टू स्टेज डिविडेंड मॉडल में, बोले ऐसे निकालते बेटे, बिल्कुल ध्यान से समझो ये क्वेश्चन पता नहीं। उन्होंने कहा देखो भाई करंट मार्केट प्राइस ऐसे निकालते, current market price is equal present value of dividend, मानते हो? हाँ sir, stage 1 plus present value of terminal value, है ना, याद है इसको हम क्या बोलते थे? हाँ सर, इसको बोलते थे हम स्टेज 1।
और इसको क्या बोलते थे, जब परपेचुअल होता था, स्टेबल होता था ग्रोथ रेट, इसको बोलते थे स्टेशन। उनका यार कहना करंट मार्केट प्राइस तो हमको पता है 172.45, और बोले जो डिविडेंड मिलेगा कितने साल तक, सात साल तक, उसका प्रेजेंट वैल्यू तो हम निकाल ही सकते हैं, वो यहाँ लिख देंगे, ठीक, प्लस यहाँ का वैल्यू निकल जाएगा। अब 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 उन्होंने दिमाग क्या चलाया, सुनना ध्यान से। सपोज बोले जो फ्यूचर में डिविडेंड मिलेगा छः, फिर बीस परसेंट बढ़ा देना, फिर बीस परसेंट से बढ़ा, फिर बीस परसेंट, और जो मिलेगा मान लो मन से लिख रहा हूँ वो है चालीस रुपए, मन से बोला, मन से वो है चालीस, तो सर ये वाला तो आ जाएगा, हाँ सर ये प्रेजेंट वैल्यू तो आ जाएगा, यस, मतलब इन दोनों का बीच का डिफरेंस ये आ जाएगा प्रेजेंट वैल्यू, ओके। तो मतलब सर उस हिसाब से देखा जाए तो 172.45 माइनस चालीस कर देंगे तो सर ये आ गया 132.45। ये कब का वैल्यू निकला सर? ये जो सात साल के बाद का जो प्राइस है ना उसका प्रेजेंट वैल्यू, ओके। ये सिक्योरिटी वैल्यूएशन का नॉलेज होना जरूरी है। और ये आता कैसे है सर? ये सिंपल है सर, ये आता होगा, ये कब का पी सेवन निकाल रहे हैं ना, तो सर ये आता है डी एट, और डी एट कैसे आता होगा सर? वो ऐसे आता है D seven one plus G K E minus G into present value factor, कौन से सात का, सात, सातवें साल का। देखो उन्होंने कैसे जुगाड़ लगाया, मैं ये बता रहा हूँ। उनका ये कहना है कि यार हमको जो है सातवें साल का फैक्टर है ना, तो ये ये आ गया 132, बोले 132.45 दिया है, डी सेवन हमको मालूम है, हमें के ई भी मालूम है, हमें सातवें साल का फैक्टर भी मालूम है, जी तो हम निकाल ही लेंगे। बड़ा जबरदस्त खेल खेला और वही जी यहाँ निकाला। बता रहा हूँ उनका सॉल्यूशन, मैं सॉल्यूशन नहीं करवा रहा हूँ। ओके, सात साल का फैक्टर भी दिया, देखो ध्यान से क्या किया उन्होंने, इनको डी वन लेना था, डी वन लिया, ठीक है, छह रुपए, और कितने कितने परसेंट से, बीस परसेंट से ग्रो किया आने वाले तीन साल तक, फिर नाइनटीन, फिर एटीन और फिर सेवनटीन। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत। और इन डिविडेंड का उन्होंने प्रेजेंट वैल्यू निकाल लिया thirty four point six zero. इसका मतलब सर, इसका मतलब भाई ऐसा है, ये तो पता लग गया हमको thirty four point six zero, तो उसकी मदद से ये टर्मिनल वैल्यू का प्रेजेंट वैल्यू तो पता लग ही सकता है सर, ये पता लग गया one thirty seven point eight five आ गया, ठीक, ओके। अब ये कैसे निकला, ये कैसे निकला होगा, तो आ गए वापस सर, इसको भी करना पड़ेगा मतलब, अच्छा। अब उन्होंने कहा one thirty seven point eight five हमको पता लग गया, कब का वैल्यू है ये, लास्ट का, लास्ट का जो वैल्यू सातवें से आठ पी सेवन जो है उसका प्रेजेंट वैल्यू है। तो सर ये फैक्टर तो हमको मालूम है।
फैक्टर हमको मालूम है, ये हमको पता है one thirty seven point eight five. अब 17.04 किया, बोले ये है सर, ये है D seven, one plus G किया और पॉइंट टू जीरो जी किया, तो इसकी मदद से उन्होंने 16% ग्रोथ रेट निकाली। This is perpetual growth. Sir इतना तो हम नहीं सोच पाते, कोई भी नहीं सोच पाता, कोई भी सोचा भी नहीं था। मैं टीचर की भी बात कर रहा हूँ, मैं बात सिर्फ स्टूडेंट्स की नहीं कर रहा हूँ। ये क्वेश्चन कोई ऐसा सोचा नहीं था कि ऐसा करेगा इंस्टीट्यूट। तो उस हिसाब से ग्रोथ रेट कितना आया, स्टेबल ग्रोथ 16%। हाँ, तो यहाँ स्टेबल ग्रोथ रेट कितना आया, 16% है। ओके, और अगर हमारा टारगेट ग्रोथ रेट है 15%, जबकि हम कितना कमा रहे हैं 16%, तो क्या हमें शेयर खरीद लेना चाहिए? मतलब सर ये क्वेश्चन बिना लास्ट में देखे हो नहीं सकता, नहीं हो सकता, इसको भी करना पड़ेगा। टोटल मिलाकर कितने क्वेश्चन बोला अभी तक मैंने? तीन। एक वार का क्वेश्चन था, एक बाईबैक का क्वेश्चन था, हालाँकि बाईबैक का तो बन जाता, वार का अच्छा क्वेश्चन था, उसमें भी यार गड़बड़ था, और ये भी यार इसमें इतना कोई इतना गहराई से कैसे सोचेगा, कर ही नहीं सकता इस क्वेश्चन को, बहुत दिमाग चलाना। ठीक है सर, आगे चले, ये तो कर ही लेते हो, बात नहीं। पी ए सिंपल क्वेश्चन आया था, हालाँकि इसमें भी लास्ट में फंसा आया था, वो मैं पढ़ देता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। सर ये क्वेश्चन किसका है? ये क्वेश्चन है हमारा इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का क्वेश्चन आया था, और ये कौन सा फाइनेंशियल स्वैप का क्वेश्चन। देखते हैं एक बार पढ़ के। तो इस क्वेश्चन में I R R M का सिंपल क्वेश्चन था, कुछ था नहीं इसमें, पर फिर भी थोड़ा नया था तो डिस्कस कर लेता हूँ। तो स्वैप का नॉर्मल क्वेश्चन है, प्लेन वनीला स्वैप बोल दो, टू पार्टी स्वैप बोल सकते हो। बोले कोई इंडियन फर्म है सब्सिडरी इन सिंगापुर, ठीक है, तो कंपनी है I F है और एस एफ, और फ्लोटिंग रेट दे रखा है और, अ, फिक्स रेट भी दे रखा है। अब ध्यान से समझना मेरी बात, फ्लोटिंग रेट है फिक्स रेट। जरा बताना I F को किसमें फायदा है? सर I F को फ्लोटिंग में भी फायदा है, फिक्स में भी फायदा है, तो ये एब्सोल्यूट एडवांटेज है कि कंपैरेटिव है? कंपैरेटिव एडवांटेज पढ़ाया हूँ मैं अच्छे से। सर I F को फायदा इसमें भी है, इसमें भी है, पर इसमें 1% का फायदा है, इसमें 0.5% का फायदा है। तो अगर मुझे लिखना होता ना तो मैं लिखता कि I F whether there are any advantage available to I F N, yes, I F को एब्सोल्यूट एडवांटेज है floating as well as fixed, but it has comparative advantage in floating. Floating में ही कंपैरेटिव एडवांटेज है ना, यस, फिक्स की अपेक्षा कितने परसेंट का, 1% का। तो आईएफ को, IF should borrow at floating rate, IF should borrow at floating rate, yes, और SF should borrow at fix rate. लेकिन ऐसा होगा नहीं, ये कहानी लिख दोगे, मैंने अच्छे से लिखवा रखा। अब पढ़ते हैं, बोले जो एसएफ है वो जो बोरो करेगा वो फ्लोटिंग रेट्स, तो मैंने कहा सबसे पहले स्टार लगा लो, ठीक। अगर एसएफ फ्लोटिंग रेट से तो आईएफ जो बोरो करेगा वो किस रेट से, फिक्स से। अब जो जो चाहता है, अगर स्वैप ना हो, स्वैप ना हो तो टोटल कितना पड़ रहा सर, 4.5% इंटरेस्ट रेट विदाउट स्वैप 4.5 दिख रहा है ना आपको, थ्री प्लस वन पॉइंट फाइव। अगर स्वैप करते हैं तो जो जो चाहता है उसके अपिक, अ, अपोजिट, मतलब 3.5 प्लस 5 मतलब 4%। ये करवाया हूँ बहुत ज़्यादा, तो सर 0.5% का गेन है। इसमें से क्या काटना है, कमीशन। अब कमीशन में दिक्कत है, अब सुनना ध्यान से। तो amount of loan required by both the company same at current exchange rate. अब बैंक, ये बैंक है, अब bank arrange a swap and require 50 basis points as its commission. समस्या क्या है मालूम है? समस्या यह है कि इंस्टीट्यूट बोलता है यार बैंक वाला जो इंटरमीडिएरी है वो 50 मतलब 0.5% कमीशन मांग रहा है। अगर बैंक 0.5% कमीशन मांग रहा है भैया तो फिर खेल खत्म, क्योंकि हमें जो गेन हो रहा है वो 0.5% का ही हो रहा है और उतना ही का बैंक अगर कमीशन मांग लेगा तो खेल ही खत्म हो जाएगा। फिर हम आगे बढ़ रहे हैं, यहीं से बच्चों को दिक्कत हो गई थी। Which is to be shared equally. जो बैंक है वो 50 बेसिस पॉइंट कमीशन मांग रहा है और उसके बाद जो गेन होगा वो इक्वली, मतलब जो कमीशन है इक्वली बांट लिया जाएगा। ठीक है भाई। IF require minimum gain, IF क्या बोल रहा है, आईएफ ये है, बोले भाई मुझे जो मिनिमम गेन चाहिए वो 0.2% चाहिए, 20 बेसिस पॉइंट। और एसएफ कितना मांग रहा है, एसएफ बोल रहा है 0.1%, तो कहां से गेन निकलेगा भैया? 0.5% का गेन हो रहा दोनों को मिलाकर और कमीशन दोनों का मिलाकर 0.5%, तो कहां से निकलेगा गेन? और ये बोल रहा है कि आईएफ को 0.2% गेन चाहिए और एसएफ को 0.1% गेन चाहिए, तो फिर बैंक को कमीशन भी दे देंगे, इसको 0.2% भी गेन हो जाएगा, तो ऐसे तो हुई नहीं, उतना तो हमारे पास गेन ही नहीं है। फिर कहानी को सुधारा थोड़ा सा लास्ट में, और क्या बोला है? The bank is very keen to structure the deal even if he has to forgo part of its commission. Bank ये चाहता है कि वैसे तो हमको पॉइंट फाइव परसेंट कमीशन चाहिए, पर अगर उतना नहीं भी मिल पाता तो कोई दिक्कत नहीं, पर ये हमको डील करवाना ही करवाना है, इसको इतना फायदा मिलना ही मिलना है, इसको इतना फायदा मिलना ही मिलना है। उसके बाद अगर आपको बचेगा तो आप बैंक को दे देना। बैंक अपना कमीशन फॉरगो सेक्रीफाइस करने को तैयार है। तो समझना मेरी बात, इसको पॉइंट टोटल गेन कितना आ रहा है सर? टोटल गेन आ रहा है पॉइंट फाइव परसेंट। इसमें से इसको कितना चाहिए? पॉइंट टू, इसको कितना चाहिए? पॉइंट वन, बचा कितना? पॉइंट टू। तो आप कमीशन दे दीजिए बैंक को पॉइंट टू, और पॉइंट थ्री परसेंट जो बचेगा, सर पॉइंट टू कौन दे रहा? दोनों मिलाकर दे रहा है, और जो पॉइंट थ्री बचा है उसमें से पॉइंट टू इसको दे दीजिए। मतलब सर इसका इफेक्टिव कित-, कॉस्ट कितना पड़ेगा? थ्री माइनस पॉइंट, इसको पड़ेगा टू पॉइंट एट और इसको पड़ेगा B P L R plus one point four percent. Story वही लिखना जो मैंने लिखवाया है कि एब्सोल्यूट एडवांटेज, कंपैरेटिव एडवांटेज, फिर स्वैप डिजाइन है, डायग्राम बनाना है तो बना सकते हो, वही चीज़ करवाया है। तो ये कंपैरेटिव एडवांटेज वगैरह कहानी लिख देना भाई, ये सब कुछ लिखवाया हूँ मैंने आपको। मेन जो मुद्दे की बात है वो मुद्दे की बात है कि फाइनल कॉस्ट कितना पड़ा, इसको टू पॉइंट एट परसेंट, इसको पड़ा B P L R plus one point four percent. तो सर ये क्वेश्चन कर सकते थे क्या? कर सकते थे। चले आगे। क्वेश्चन नंबर थ्री बी में कुछ बात नहीं है, इसको कट कर दो, ऐसे क्वेश्चन ऑलरेडी आप कर चुके हैं। बाकी थियरी तो मैंने क्वेश्चन नंबर फोर ए में क्या खास बात थी? क्वेश्चन नंबर फोर ए में कोई खास बात नहीं थी, सिंपल क्वेश्चन था। आपसे क्या मांगा है? इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड से सबसे पहले आपको क्या निकालना, मार्केट प्राइस निकालना है, ड्यूरेशन निकालना, वॉलेटिलिटी, ओके, और ये बताना कि बॉन्ड्स खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना। हालाँकि इन्वेस्टर जो है दो हज़ार बाईस में बॉन्ड्स खरीदा था आठ साल वाला, एक हज़ार वगैरह बॉन्ड्स, पाँच परसेंट प्रीमियम, ठीक है, और वाई टी एम दिया था साढ़े आठ percent. However, due to continu-, continuing war in Europe, the inflation is running very high, और ये सब कहानी इधर। The yield on decreasing, the risk averse investor want to protect himself from the further loss and this. और बॉन्ड बिक रहा है दो हज़ार तेईस, मेरी बात समझना, बॉन्ड इश्यू कब हुआ था? दो हज़ार बाईस, और बॉन्ड बिक कब रहा है, कब बेचने का सोच रहा है? दो हज़ार तेईस में बेचने का सोच रहा है। और दूसरे इन्वेस्टर्स खरीदने को तैयार है सेवन नाइन्टी सेवन में। तो बताओ कि हम बॉन्ड्स खरीदे, बॉन्ड्स बेचे कि नहीं बेचे? बिल्कुल ध्यान से समझना।
जब बॉन्ड्स खरीदा था ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, 2022 हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, 8 साल हमारे लिए है 2023, मतलब टोटल हमें कितने साल का देखना है, हमें 7 साल का देखना है। और 7 साल का हमें क्या निकालना है, प्रेजेंट वैल्यू निकालना है और देखना है कि यहाँ बॉन्ड का इंट्रिंसिक वैल्यू क्या मिलता है। जो भी है अगर उससे ज़्यादा मिल रहा है तो हमें बॉन्ड्स बेच देना, फिर तो ड्यूरेशन वगैरह निकालना तो वो निकाल। और डिस्काउंटिंग रेट 12% है तो बताइए कि न्यू न्यू इन्वेस्टर को ये खरीदना चाहिए। सिंपल क्वेश्चन था, हालाँकि अच्छा क्वेश्चन है। <clears throat> तो यहाँ सर 7 साल का इस हिसाब से किया हुआ कि 100% आया 977.04, फिर ड्यूरेशन वगैरह निकाला, मांगा था तो, फिर वॉलेटिलिटी निकाला, फिर 12% के हिसाब से इंट्रिंसिक वैल्यू निकाला और फिर डिसाइड कर दिया कि हमें, अ, न्यू इन्वेस्टर को बॉन्ड खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। सिंपल क्वेश्चन था, बन जाएगा ये। क्वेश्चन नंबर 4 भी कट कर दीजिए, इस टाइप का क्वेश्चन ऑलरेडी किया हुआ अच्छे से। 4 बी में कोई बात नहीं, बाकी ये थियरी दे रखा है, ये सब करवा चुका हूँ। फाइव ए बी कट कर दीजिए, म्यूचुअल फंड का क्वेश्चन है वो, ये वाला, ये वाला तो क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी करवाया हूँ, अच्छे से करवाया। क्वेश्चन नंबर 5 भी अच्छा क्वेश्चन है, ये आपको देखना पड़ेगा एक बार, अच्छा क्वेश्चन है। हालाँकि ये म्यूचुअल फंड का क्वेश्चन है, शार्प रेशियो, ट्रेनर रेशियो वगैरह सारी चीज़। म्यूचुअल फंड, म्यूचुअल फंड का ये क्वेश्चन आपको देखना ही पड़ेगा, ठीक है। चलो जी, तो क्वेश्चन देखें ये वाला। यस सर, <clears throat> क्वेश्चन अच्छा था। Mister Potential has made investment in two mutual fund, smart और जेंसन अल्फा दिया है। सबसे ज़्यादा डेंजर है ट्रेनर रेशियो। तो ट्रेनर रेशियो का क्या फॉर्मूला और अल्फा क्या, क्या, क्या फॉर्मूला? सबसे पहले बात ट्रेनर रेशियो की करो तो ट्रेनर रेशियो का formula actual return minus R F divided by beta. इस क्वेश्चन का के मैटर पे मैंने डिस्कशन भी किया हूं आप। सर मान लो एक्चुअल रिटर्न है 15% और आर एफ कितना है 6 और बीटा मान लो 2, मन से लिख रहा हूँ सब चीज़ मन से, अब मैं कुछ समझाने की कोशिश कर, तो उस हिसाब से सर 15 माइनस छः डिवाइडेड बाई 2 आंसर आ गया 4.5। ये आ गया ट्रेनर रेशियो, ये आ गया ट्रेनर रेशियो।
बट प्रॉब्लम क्या है यार, ट्रेनर रेशो ऐसा दिया point zero seven one four. अगर ट्रेनर रेशो इस तरह से लिखा हुआ है तो मतलब समझ रहे हो, इसका मतलब समझने की कोशिश करो कि यार बीट जो रिस्क प्रीमियम है ना, इसको मैं रिस्क प्रीमियम मान लूँ, यस, ये जो रिस्क प्रीमियम है, रिस्क प्रीमियम और ये है, इससे बहुत ही ज्यादा कम ये है। बात समझने की कोशिश करो, ट्रेनर रेशो ऐसे ही निकाला जाता, आज तक ऐसे ही निकाला जाता था। इंस्टीट्यूट ने यहाँ खेल खेला है। इंस्टीट्यूट का कहना है यार हम 15% को ऐसे भी तो लिख सकते हैं 0.15 और रिस्क फ्री को लिख सकते हैं 0.06 और बीटा को बीटा ही लिखते हैं 2। तो 0.15 माइनस 0.06 डिवाइडेड बाई 2 करूं तो ट्रेनर रेशो आ गया 0.045। सवाल ये है कि ये जो ट्रेनर रेशो है वो ऐसे निकला है कि ऐसे निकला है, बस दिक्कत इतनी है। और हालांकि मालूम है ट्रेनर रेशो ऐसे निकला है, it means उन्होंने कहा परसेंटेज को परसेंटेज मत लिखिए, डिवाइडेड बाय 100 करके कीजिए। ये एक दिक्कत, उस वजह से सब गड़बड़ हुआ क्वेश्चन। हालांकि ये बात मैं क्लास के साथ भी आपके, आपको डिस्कस किया था। ओके, दूसरी समस्या है ये रिस्क प्रीमियम। तो रिस्क प्रीमियम अलग चीज होता है और मार्केट रिस्क प्रीमियम अलग। तो रिस्क प्रीमियम क्या होता है? Risk premium, actual return risk premium. देखो मेरी बात समझने की कोशिश करो, R M minus R F और इसको अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं बीटा से तो ये होता है उस पर्टिकुलर स्टॉक का रिस्क प्रीमियम। लेकिन मैं सिर्फ R M minus R F करूं तो इसको बोलते हैं मार्केट रिस्क प्रीमियम। अब ये दिया क्या है, 4 पर एजम्पशन ही लेना पड़ेगा और मैंने एजम्पशन ले लिया कि ये जो है भाई, क्योंकि दोनों के बीच में दे रखा है तो risk premium, equity risk premium और मार्केट रिस्क प्रीमियम अलग-अलग होता है। ये स्टॉक का रिस्क प्रीमियम है कि मार्केट का रिस्क प्रीमियम है, क्योंकि ये बीच में दे रखा तो मैं सोच रहा कि यार ये मार्केट रिस्क प्रीमियम होगा। मार्केट रिस्क प्रीमियम मतलब आर एम माइनस, ठीक है, ओके सर। अब मैं कर कैसे रहा हूँ क्वेश्चन को, तो मैंने किया कैसे क्वेश्चन को, और वही आई सी मैं बात किसकी कर रहा हूँ सर, आप कर बात कर।
सबसे पहले यार अल्फा दिया हुआ है तो क्यों ना अल्फा, जेंसन अल्फा का फॉर्मूला पता है क्या? Alpha is return minus R E या माइनस के ई, जो भी मान लो चल जाएगा। ओके तो सर अल्फा दिया 1.1 परसेंट, मैंने कहा मैं पूरा परसेंटेज उड़ा दूंगा, 1.1 डिवाइडेड बाय 100 कर दूंगा। तो सर अल्फा है 0.011, एक्चुअल रिटर्न दिया 8.5, 8.5 डिवाइडेड बाय 100, 0.085 और के ई तो के ई, के ई निकल जाएगा, इस के ई निकल गया। के ई कौन सा, C A P M, point minus point zero one one, तो सर के ई आ गया पॉइंट जीरो सेवन, ठीक है। और के ई निकालने का फॉर्मूला पता है क्या? ये निकालने का फॉर्मूला है sir R F plus M R P market risk into beta. Okay sir, तो के ई हमको मालूम है, पॉइंट के ई पता है पॉइंट फोर, आर एफ नहीं पता, एम आर पी कितना दिया फोर, यहाँ फोर को फोर नहीं पॉइंट जीरो फोर लिखना, पॉइंट जीरो फोर और बीटा। ठीक है सर, आगे चले। अब मैंने दूसरा इक्वेशन यूज किया, कौन सा इक्वेशन यूज कर रहा हूँ मैं? इक्वेशन कर रहा हूँ ट्रेनर रेशो। और ट्रेनर रेशो का फॉर्मूला पता है क्या sir? Actual return minus R F divided by beta. और ट्रेनर रेशो दिया हुआ है point zero seven one four. Actual return कितना था यार sir? Point zero eight five minus R F, और बीटा कितना है, बीटा ही तो निकालना है, तो सर मल्टीप्लाई हो जाएगा। Yes sir, point zero seven one four beta point zero eight five S R F. एक इक्वेशन ये है भाई, एक इक्वेशन ये। अब इसको मैं साइमल्टेनियस इक्वेशन बना के काटने की करूंगा। सर इधर बीटा है, कुछ इस इक्वेशन को ऐसा खेल खेलो कि ये इसके इक्विवेलेंट आ जाए। बात समझने की कोशिश करो, मतलब इधर point zero seven one beta है तो इधर आ जाए पॉइंट जीरो फोर बीटा। कुछ है क्या?
सर करते हैं इस इक्वेशन को मैं चेंज करने की कोशिश करूँ, कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो सबसे पहले इसको माइनस करके, मतलब ऐसे कर सकते हैं, point zero seven four, point zero seven four minus point zero four beta minus R F कर दूँ क्या? हाँ तो माइनस आर एफ कर, minus R F is two point zero four beta है ना। ओके, तो फाइनल साइमल्टेनियस से काम हो जाए। सुनना ध्यान से, पहले ये वाला इक्वेशन अच्छे से लिख रहा हूँ। पॉइंट जीरो फोर बीटा लिख सकता हूँ, बोलो हाँ, इक्वल टू, इसको इधर लिख दूँ, इसको इधर लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, माइनस माइनस कट जाए। Point zero seven four minus R F this is पर, और दूसरा तो यही है point zero one one four beta, okay, point zero eight five minus R F number two. ठीक है sir, R F R F cancel, minus करो तो point zero four minus point zero seven one four. आप मैथ्स किसी और तरीके से भी कर सकते हो। तो सर ये आ गया point zero three one four beta, point zero seven four minus point zero eight five, point zero one one क्या है बीटा, सर बीटा इसी पॉइंट जीरो फोर, जीरो पॉइंट फाइव, तो बीटा आ गया भाई पॉइंट थ्री फाइव। अब बीटा को हमको कहाँ रखना है, बीटा को अगर हम लोग यहाँ रख दे बीटा को, सर बीटा को अगर हम यहाँ रख दे कितना पॉइंट थ्री फाइव, तो आर एफ निकल जाएगा। बोलो हाँ, देखते हैं point zero four into point five minus point zero, beta आ गया, सॉरी आर एफ आ गया सर, आर एफ आ गया, कितना आर एफ आ गया पॉइंट जीरो सिक्स, या फिर कितना परसेंट आ गया छः परसेंट। अगर आर एफ आ गया तो क्या सिक्योरिटी मार्केट लाइन बन जाएगा? यस, सिक्स प्लस एमआरपी कितना है फोर क्या सिक्योरिटी मार्केट लाइन। मतलब सर इसमें कुछ स्पेशल था कि थोड़ा सा मैथ्स था, बाकी और कुछ कोई किया है इंस्टीट्यूट, अल्टरनेटिव भी कर रखा, उसी इक्वेशन को तोड़ा, उसी से उन्होंने आर एफ निकाला और सिक्योरिटी मार्केट लाइन अल्टरनेटिव भी दे रखा है उन्होंने, जो रिस्क प्रीमियम है ना उसको इक्विटी रिस्क प्रीमियम मान के किया। खैर अब वो आप कर लोगे, मैं सिर्फ हिंट दे सकता हूँ कि कैसे। फाइव सी थियरी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, मर्जर का क्वेश्चन है। और sir question number six B ये ऑलरेडी मैं करवा चुका हूँ। इसमें क्या कॉर्नर थ्योरम का क्वेश्चन आया था, पहला पॉइंट इजी था, पहले पॉइंट में। आ, दूसरा था calculate the amount allocated to B and C होना, गलती से लिख दिया है, यहाँ होना चाहिए था वाई और जेड में कितना, अगर आप इसमें कितना लगाओगे, calculate the amount allocated to Y if half, मतलब इसमें कितना लगा रहे हो पॉइंट फाइव। तो इसमें ये क्वेश्चन मैंने आपको करवाया हूँ ऑलरेडी, ठीक है, तो इस मैटर पे मैं बात नहीं करूँगा, ये क्वेश्चन ऑलरेडी मैं करवा चुका हूँ। तो पेपर अच्छा था, हालाँकि एक दो क्वेश्चन अच्छे हैं, तो प्लीज़ उन क्वेश्चन जिनको मैंने समझाया ना उन क्वेश्चन को पक्का कर लेना एक बार, ठीक है। ओके, अगला वीडियो किस पे लेते हुए चले, अगला वीडियो हम लेंगे किस पर, किस पे, किस पे, किस पे। अगला वीडियो जो करेंगे वो करेंगे हम, आ, अब ये कौन सा था, मई 2023, अब करेंगे नवंबर 2023, अगला वीडियो उस पर रहेगा, फिर R T P, M T P, फिर हो गया आपका सब कुछ, ठीक है जी। Thank you so much, bye bye.